Hello Friends, इस नये वीडियो लेक्च्चर में आपका स्वागत है तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग कवर करने वाले हैं कम्प्यूटर नेट्वर्स के बारे में ठीक है, जो आपका सब्सक्राइब के बारे में जा रहे हैं आपके जो online exam होने वाला है उसके point of view से भी important है इसलिए please वीडियो को अपनी दोस्तों के पास जरूर सेर कीजिएगा तो चलिए शुरू करते हैं समझते हैं सबसे पहला question क्या है आपका तो first question है a term that refers to the way in which the nodes of network are linked together तो कह रहा है first option है आपका network second option है आपका topology third option है आपका connection four option है आपका interconnectivity तो यहां पर देखेंगे कि option number जो भी हो आपका बिल्कुल सही है option number जो second हो आपका बिल्कुल सही है topology ठीक है topology क्या होता है एक या दो या दो से अधिक जो systems होते हैं ठीक है जो networks होते हैं उनको connect करने का काम करता है ठीक है ना उनको एक दूसरे से link करने का काम करता है तो यहां पर आपसर नंबर जो भी हो आपका बिल्कुल सही option है इसके बाद हम लोग समझते है next question अगला जो question उसमें क्या पूछा जा रहा है physical और logical arrangement of network is called अगर हम लोग कहें physical या फिर logical जो arrangement है arrangement है network का इसको क्या हम लोग बोल सकते हैं तो first option है आपका topology second option है आपका routing, third option है आपका networking, fourth option है आपका none of the mentioned तो यहां पर देखेंगे option number first जो है वो आपका बिल्कुल सही है topology बोलते हैं किसी भी network का जो physical या फिर logical arrangement होता है इसको हम लोग topology बोल सकते हैं तो यहां पर option number first आपका बिल्कुल right answer है ठीक है ना कोई भी अगर network है मौन लेते हैं network है इसका physical connection या फिर logical connection, physical connection मतलब हम लोग जो बाहर से देख सकते हैं कि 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 जो network है कई सारा network कैसे connect है ठीक है तो इसी को arrangement बोलेंगे कि जो network है कई सारा एक दिसरे से किस प्रकार से connect है इसी को क्या हम लोग बोलते हैं topology बोलते हैं तो यहां पर आफसन नमबर फर्स्ट आपका बिल्कुल सही option है इसके बाद हम लोग समझते हैं next question अगला जो question है data communication system इस पेनिंग से states countries और होल वर्ड इज फर्स्ट आपका लैन सेकेंड आपका वैन थर्ड आफसन आपका मैन फोर्थ आफसन आपका नन आप देमेंजिट तो यहां पर जो question बोला गया है कि इसमें से कौन सा networking है जिसके द्वारा हम लोग यह country से connect हो सकते हैं या फिर एक दूस नेटवर्किंग है तो हम लोग समझते हैं पहले land के बारे में ठीक है land क्या होता है local area network होता है local area network का मतलब एक particular building में इसका connection होगा networking का फिर यहा हो सकता है कि एक office में हो छोटे area के लिए जो होता है networking वो land का use होता है ठीक है न local area network जिसको बोलते हैं और wide area network क्या होता है आपका wide area network होता है आपका when wide area network इसका full form होता है wide area network का ही use हम लोग पूरे देश में भी कर सकते हैं या फिर एक देश से दूसरे देश में भी हम लोग करते है wide area network का तो यहां पे जो option number second दिया गया है when वो आपका बिल्कुल सही option है ठीक है इसी तरह से जो man होता है उसका क्या है metropolitan area network ए होता है networking करना होता तो वहां पर हम लोग जो man networking है उसका यूज करते है ठीक है थो यहां पर इस question के लिए जो answer है आपका वह when सही है ठीक है when क्या होता आपका wide area network wide area Network होता है एक लंबे छेत्र को cover करने के लिए w या फिर lan का यूज़ किया जाता है ठीक है इसके बाद हम लोग समझते हैं next question अगला जो question है उसमें क्या पूछा जा रहा है expand when W-A-N पूछा जा रहा है इसका full form ठीक है तीनों का जो full form है land, man, when तीनों का full form important है आपके exam में पूछा जा सकता है तो यहां पे पूछा गया आपका when का, जो full form होता है औहां फूछ आपसन आपका दिया गया है word area network, second option आपका दिया गया है, wide area network third option आपका दिया गया है, web area network four option आपका दिया गया, none of mission तो यहां पे option number जो second है औहापका बिल्कुल सही है wide area network ठीक है एक particular एक देश में या फिर एक country से दूसरे country में जो हम लोग communication करना होता है तो wide area network का use करते हैं ठीक है ना तो जो when होता है उसका full form क्या आपका wide area network है इसके बाद हम लोग समझते है next question अगला जो question है उसमें क्या पूछा जा रहा है इसको हम लोग समझते है multiplexing technique that shifts each signal to different carrier frequency तो इसमें से कौन सा multiplexing है जो different carrier frequency को shift करता है मतलब different carrier frequency का use करता है यहां पर देखेंगे इस तरह से यहां पर frequency है इस एक्सिस पर time है तो यहां पर देखेंगे user first के लिए अलग frequency होगा user second के लिए अलग frequency होगा ठीक है तो यहां पर आपका जो first option दिया गया है fdm frequency division multiplexing second option दिया गया आपका time division multiplexing थर्ड आफसन आपका दिया गया है बोथ FDM and TDM, फोर्थ आफसन आपका दिया गया है None of the mentioned, तो यहाँ पर आफसन नमबर फर्स्ट आपका बिल्कुल सही है Frequency Division Multiplexing, जो Frequency Division Multiplexing होता है उसमें क्या होता है, एक अलग Frequency Allot कर दिया जाता है एक यूजर को, ठीक है, एक अलग Frequency Allot कर दिया जाता है अलग अलग यूजर को, इस तरह से different frequency हम लोग यूज कर सकते हैं या फिर shift कर सकते हैं, किसमें FDM में, Frequency Division Multiplexing में इसके बाद हम लोग समझते हैं, next question, अगला जो question है data communication system within a building और campus अगर हम लोग का जो networking करना है, एक particular building में है या फिर एक particular office में है, या फिर campus में हम लोग को use करना है communication करना है, तो कौन सा हम लोग networking का use करेंगे तो first app का land, second option है आपका when, third option है आपका man, fourth option है none of man आपका बिल्कुल सही, मैंने आपको पहले ही बताया है, कि जो land होता है, छोटे area के लिए, छोटे area को cover करने के लिए होता है, जैसे आपका particular building हो गया, या फिर एक particular आपका कोई office हो गया, कोई campus हो गया, तो इसमें जो हम लोग networking का use कर सकते हैं, तो किसका use कर सकते हैं, land का use कर सकते हैं, इसलिए इसकानाम ही बढ़ा, local area network, एक local area को cover करने के लिए, कम चोटे से चोटे area को cover करने के लिए land का हम लोग यूज़ करते हैं इसके बाद समझते हैं next question अगला जो question उसमें क्या पूछा जा रहा है अगला जो question है इसमें पूछा जा रहा है a topology that involves token ठीक है? tokens जो होता है उसमें कौन सा topology involved होता है? तो आप comment box में जरूर बताएगा कि जो tokens है वो क्या होता है? ठीक है? एक question आपके लिए है कि जो token होता है token का आप लोग दूसरा मतलब समझ रहे होंगे लेकिन token क्या होता है? इसको आप लोग comment box में बताईएगा ठीक है ना? तो अगर हम लोग बात करें tokens के बारे में तो tokens में कौन सा topology इन्वाल होता है तो first option आपका star topology, second option आपका ring topology, third option आपका burst topology, fourth option आपका dashi chaining तो यहाँ पे option number देखेंगे कि जो option number B हो आपका बिल्कुल सही है ring topology, जो आपका tokens है उसमें जो topology involved होता है उसमें जो topology योज़ोता है क्या पूछा जा रहा है, इसको हम लोग समझ लेते है Bluetooth is an example of कह रहा है कि Bluetooth किसका example है, ठीक है Bluetooth जो है, वो किसका example है first option आपका दिया गया है personal area network, second option आपका दिया गया है local area network third option आपका दिया गया है virtual private network, fourth option आपका दिया गया है बोट ही कम होता है, ठीक है personal users के लिए हम लोग Bluetooth का यूज करते हैं, इसको क्या बोलते हैं हम लोग personal area network बोलते हैं, तो Bluetooth किसका example है, personal area network option number first जो है, वो आपका बिल्कुल सही option है इसके बाद हम लोग समझते हैं, next question अगरा जो question उसमें क्या पूछा जा रहा है इसको हम लोग समझते हैं, ठीक है ना तो question है आपका, which of the following networks extends a private network across public network ठीक है, जो public network है उसको कैसे extend किया जा रहा है private network में किस network के द्वारा तो first option है आपका local area network के द्वारा second option है आपका virtual private network के द्वारा third option है आपका enterprise प्राइवेट network के द्वारा fourth option है आपका storage area network के द्वारा ठीक है तो यहां पर देखेंगे option number जो आपका second हो आपका बिल्कुल सही option है वर्चूल private network के द्वारा ही हम लोग जो public network है ठीक है उसको हम लोग private network के एक्स्टेंड कर रहे हैं उसमें क्या पुछा जा रहा है, O and T is connected to splitter using, जो O and T होता है networking में, ठीक है, O splitter से किस प्रकार से connect होता है, किस के द्वारा connect होता है, तो first option है आपका high speed fiber cable, second option है आपका HFC, third option है आपका optical cable, fourth option है आपका twisted pair cable, तो यहाँ पर option number third आपका बिल्कुल सही है, optical fiber cable से, जो O and T होता है, वो आपका, जो splitter होता है, दोनों आपस में connect होते हैं, ठीक है, optical fiber के through, तो यहाँ पर option number C आपका बिल्कुल सही option है, ठीक है ना, तो यही आज का topic था, 10 most important question इस video lecture में कवर कराए गया है, computer networks के, ठीक है, तो video समझ में आया होगा, तो video को like कीजेगा, चैनल पर नए होगे, तो channel को subscribe भी कर लिजेगा, और कोई doubt रह गया हो, अगर video lecture में कोई doubt हो, तो जरूर comment box में पूछ सकते हैं, कोशिस किया जाए, कि हर आपके comment का reply किया जाए, अगर आप कोई और video चाहते हैं, किसी और subject पर video चाहते हैं, या फिर किसी और topic पर video चाहते हैं, तो भी आप comment box में comment कर सकते हैं, और कोशिस किया जाएगा, उस topic को cover करने के लिए, तो मिलते हैं next video में, तक तक अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए, खुश रहिए, मस रहिए, पढ़ते रहिए, जाएंद,